नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आज बात करेंगे ऑनलाइन सेलिंग के बारे में। अगर आप अभी भी ऑफलाइन सेलिंग कर रहे हैं और किसी लोकल एरिया में आपने एक शॉप ओपन किया है और केवल लोकल एरिया के लोगों को ही आप प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके काम का है, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि कैसे आप ऑनलाइन सेलिंग करके अपने प्रॉफिट को डबल कर सकते हैं। ऑफलाइन भी सेल कर सकते हैं एंड ऑनलाइन भी सेल करके प्रॉफिट दोगुना कमाकर आप अपने बिजनेस को एक नए मकाम पर ले जा सकते हैं। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के समय में इंटरनेट एक क्रांति बन चुका है और ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो इंटरनेट का उपयोग नहीं करता हो। इंटरनेट जो है इंसान के जीवन में ऐसे घुल चुका है कि अब इंटरनेट से लोग अपने आप को दूर नहीं रख सकते हैं। सारा काम लोग इंटरनेट को यूज़ करके ही करते हैं, चाहे वो आज के डेट में प्रोडक्ट सर्च करना हो या गूगल पे किसी भी चीज़ के बारे में जानकारी लेना हो या शॉपिंग करनी हो। जी हाँ, ऑफलाइन मार्केट से ज़्यादा लोग ऑनलाइन मार्केट पे भरोसा करने लगे हैं। इसी पर बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो बड़े-बड़े कंपनीज़ ने क्रिएट किए हैं लोगों को सुविधा देने के लिए कि वो अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन सेल कर सके, जैसे अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, शॉपक्लूज़, मीशो और भी बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं जहां पर आप अपने प्रोडक्ट्स को लिस्ट कर सकते हैं। अगर आप एक ऑफलाइन मार्केट में शॉप चला रहे हैं तो आप अपने प्रोडक्ट को इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे लिस्ट करके आप ऑल ओवर इंडिया में अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकते हैं। सोचिए कि आपका जो दुकान है वो लोकल एरिया में केवल टेन थाउजेंड लोगों को टारगेट करता है, लेकिन जैसे ही आप अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन लेकर आते हैं तो एक सौ चालीस करोड़ जो पॉपुलेशन है इंडिया की उसको आप टारगेट करेंगे और आप पूरे भारतवर्ष में कहीं भी अपने प्रोडक्ट को सेल कर पाएंगे। इसलिए अगर आप भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के साथ जुड़ना चाहते हैं तो मैंने इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी मैंने बनाया है, आगे भी मैं बनाता रहूँगा और आपको बताता रहूँगा कि कैसे आपको सेलर अकाउंट क्रिएट करनी है, कैसे प्रोडक्ट्स को लिस्ट करना है और कैसे आपके पास ऑर्डर्स आते हैं। इससे रिलेटेड वीडियोस मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, आप जाकर चेकआउट करें, देखें और कोई भी कंफ्यूजन हो तो मुझसे सवाल करें। तो इसमें कुछ प्रक्रियाएं होती हैं, जैसे सबसे पहले आपको एक सेलर अकाउंट क्रिएट करना होता है। सेलर अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपके पास एक मोबाइल नंबर, एक जीएसटी आपके पास होनी चाहिए और जो केवाईसी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे आप सेलर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। जीएसटी इसलिए क्योंकि जब आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे प्रोडक्ट्स को सेल करते हैं तो आपको जीएसटी फाइल करनी पड़ती है। जीएसटी एग्जाम्प्ट वाले भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, उससे रिलेटेड भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको जीएसटी नहीं लेनी है, विदाउट जीएसटी आपको प्रोडक्ट सेल करने हैं, तो ऐसे बहुत सारे कैटेगरी हैं जिनमें आप जी बिना जीएसटी के प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं। तो सेलर अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपके जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनको ecommerce प्लेटफॉर्म पे लिस्ट करना होता है। चाहे आप अमेज़ोन पे करो या फ्लिपकार्ट पे करो या मीशो पे करो या और भी दूसरे जो प्लेटफॉर्म्स हैं उसमें जाकर आप अपने प्रोडक्ट को लिस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद धीरे धीरे देखेंगे, जैसे ही आप नंबर ऑफ़ प्रोडक्ट्स को इंक्रीज़ करेंगे आपके पास ऑर्डर्स आने शुरू हो जाएंगे। आप शुरुआत में मिनिमम प्रॉफिट लेकर चल सकते हैं। जब आपके पास ऑर्डर्स अच्छे आने लगे आप अपने प्रॉफिट मार्जिन को इंक्रीज़ कर सकते हैं, क्योंकि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे ऑलरेडी बहुत सारे ऐसे सेलर्स हैं, कंपटीटर्स हैं जो प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं। और अगर आप अभी बिगिनिंग करते हैं तो आपको रैंक करने के लिए थोड़ा कम मार्जिन लेकर चलना होगा। उसके बाद आप देखेंगे धीरे धीरे आपके प्रोडक्ट सेल होने लगे हैं। उसके बाद नंबर ऑफ़ प्रोडक्ट्स आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, नंबर ऑफ़ प्लेटफॉर्म्स पे आप अपने प्रोडक्ट को लिस्ट कर सकते हैं और ऑफलाइन के साथ साथ आप ऑनलाइन भी प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि मेरे पास शॉप नहीं है तो मैं कैसे इस बिज़नेस को कर सकता हूं, तो आप घर से भी इस बिज़नेस को कर सकते हैं। आप किसी होलसेलर या मैन्युफैक्चरर से बात कर कर प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं और आपके पास एक छोटा सा स्पेस होना चाहिए जहां पे आप प्रोडक्ट को रख पाएँ और उसके बाद आप घर से ही प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। इसके लिए थोड़ी इक्विपमेंट्स की आपके पास ज़रूरत पड़ती है, जैसे एक लैपटॉप होना चाहिए आपके पास, एक मोबाइल फ़ोन होना चाहिए, एक प्रिंटर होना चाहिए जिससे आप इनवॉइस प्रिंट करेंगे और उसके बाद आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट करके अपने बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि दुकान को जब आप ओपन करते हैं, कोई शॉप ओपन करते हैं तो उसमें मिनिमम आपको टेन लैक्स फिफ्टीन लैक्स का इन्वेस्टमेंट करना होता है, लेकिन आप ecommerce का बिजनेस कम से कम इन्वेस्टमेंट में कर सकते हैं। अगर आपके पास इक्विपमेंट्स पहले से हैं तो आप टेन थाउजेंड में भी बिजनेस को शुरू कर सकते हैं और अगर नहीं है तो इन इक्विपमेंट्स को लेने में जो इन्वेस्ट आपका होता है वो आपको बिगिनिंग में करनी होगी। तो दोस्तों, अगर आप अब भी ऑफलाइन ही प्रोडक्ट्स को सेल कर रहे हैं तो समय ना गंवाएं और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के साथ जुड़ जाएं। Thank you.